आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी मैट्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशिन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाऊ डाउनलोड नाओ इस क्वेशन में बूल रहा है कि फाइंड एक्वेशन आप दे सर्कल विन दे एंड पॉइंट पॉइंट्स और डामेटर इस अंड दिस अर गिवन ठीक है और उसका सेंटर रिडिस भी फाइंड आउट करना है हम हमंग्या करेंगे हमें डामेटर स्केंड पॉइंट दिए हूँ अगर कोई सर्कल हमारे पार सिस तरह से तरह सो इसका सिंटर अगर यह है तो डामिटर कुछ इस तरह से होगा ठीक है फॉर एक्जांपल हम एजूम कर रहा है डामेटर यह भी हो सकते है ठीक है हम मान रहे है कि यह वाला एक डामेटर है हमरे पैस इसके endpoints दिया हुए है मान लों कि 5,3 यह दिया हुए और 2,4 यह दिया हुए तो हमारे center अगर हम यह एक्स कोडिनेट का एवरेज लेके इसका एक्स कोडिनेट आ जाएगा इसके य कोडिनेट का एवरेज लेके इसका य कोडिनेट आ जाएगा तो क्या करेंगे मान लेते हैं यह अल्फा का मां बीटा है कुछ तो अल्फा क्या हो जाएगा 5 प्लस 2 डिवेड़ेड़ बैट पीटा क्या हो जाएगा, माइनस 3, माइनस 4 divided by 2, सो alpha क्या है हमार पास, 7 by 2, और beta क्या हिमार पास, minus 7 by 2, ठीक है, तो हमार पास ही आगे, alpha और beta कोडिनेट से आगे, मतलब center आगे, center क्या होगा, circle का, 7 by 2, 7 by 2, ठीक है, ये अग्या है, अब अगर हम, radius out कर लाए सब्सिह की सब्सक्राइब है, यो ये distance find out कर लो। यो यो distance find out कर लाए यो, पूरा Dist abundance find out कर लो। पूरा Distance find out कर लोग तो divide by 2 कर देना बाकि यह कर रहे हो हो थेक है. हम पूरा distance find out कर लेते हैं, ज्योंकि diameter होगा тот called का, देमिटर क्या हो जाएगा circle का, under root of x minus x1 का whole square यानि कि 5 का whole square plus y minus y1, मतलब y2 minus y1 का whole square यानि कि यह 5 नहीं हो गया हम पर, इसको रप करते हैं, यह आएगा हमारे पस, हमें इन दूना points के बिचका distance चीए, यह और यह point के बिचका distance, तो x2 minus x1 का whole square यानि कि minus 3 का whole square which is 9 plus y2 minus y1 यानि कि minus 4 minus of minus 3 which is minus 4 plus 3 यानि कि minus 1 minus 1 का whole square is 1 और या आगे हमार पस x minus x1 का whole square plus y minus y1 का whole square total का under root यानि कि diameter के आए हमार पस under root of 10 तो radius क्या हो जाएगा under root of 10 divided by 2 ये radius हो गया और radius का square क्या हो जाएगा 10 divided by 4 ठीक है which is 5 by 2 तो हम equation लिग लेते हैं circle की standard form कि तुरू standard form क्या होती है x minus x1 का whole square x1 का है है 7 by 2 x का whole square plus y minus y1 का whole square यानि कि ये is equal to r का square which is 5 by 2 तो ये circle की equation है ठीक है center है हमार पस radius भी है हमार पस ठीक है thank you guys Classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड के डाउटने टाप या whatsapp कीजिए अपने doubts 8444 चार्स उपर